Class twelfth economics JCERT और जैक द्वारा SA-1 के लिए निकाला गया महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम लोग देख रहे थे। चैप्टर वन कंप्लीट हो चुका है। चैप्टर टू का हम लोगों ने ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को देख लिया है। इस वीडियो में हम लोग सब्जेक्टिव प्रश्नों को देखेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, अकबकाइएगा नहीं, कॉपी में ज़रूर नोट कीजिएगा। और ये मेरे साइट drgp82 पर भी जाकर आप देख सकते हैं, वहाँ आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा। देर न करते हुए हम लोग चलिए शुरू करते हैं। चैनल पर पहली बार है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। लघु उत्तरीय प्रश्न है, क्वेश्चन है आपका, कुल उपयोगिता और सीमांत उपयोगिता के बीच संबंध समझाएं। मतलब दोनों में के बीच क्या संबंध होता है, इसी को बोल रहा है समझाने। तो आंसर भी उन्हीं के द्वारा दिया गया है कि जैसे जैसे किसी वस्तु की अधिक इकाइयों का उपभोग किया जाता है, वैसे वैसे प्रत्येक अतिरिक्त इकाई से प्राप्त होने वाली सीमांत उपयोगिता घटती जाती है। मतलब हम यदि किसी वस्तु का लगातार उपभोग करते जाएंगे तो उस वस्तु से जो मिलने वाला उपयोगिता होगा वह मेरे लिए क्या होगा, क्रमशः घटने लगेगा। जैसे हमको भूख लगा हुआ है बहुत ज़ोर से, रोटी खा रहे हैं तो पहला रोटी से बहुत आनंद लगेगा, दूसरा से थोड़ा सा कम हो जाएगा, तीसरा, चौथा, पांचवा। अगर आप दस रोटी खाते दसवां, ग्यारहवां रोटी के बाद आप बोलेगा बस कर भाई अब नहीं हम खाएंगे। तो इसका मतलब आपको जो रोटी से उपयोगिता मिल रही थी वो क्या हुआ, हर अगले इकाई के बाद घटने लगी और लास्ट में जीरो होगी और फिर ऋणात्मक हो जाएगी। तो यही चीज़ को यहाँ कह रहा है। अतः इसी नियम के आधार पर कुल उपयोगिता तथा सीमांत उपयोगिता के बीच संबंध इस प्रकार है। क्या है संबंध? तो पहला है कि जब कुल उपयोगिता घटती दर से बढ़ती है तो सीमांत उपयोगिता घटती है परंतु धनात्मक रहती है। दूसरा है जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है सीमांत उपयोगिता शून्य हो जाती है। इसको ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा है, इसको ध्यान दीजिएगा आप लोग। तीसरा है जब कुल उपयोगिता घटने लगती है तो सीमांत उपयोगिता ऋणात्मक हो जाती है। इसे एक तालिका और चित्र के माध्यम से समझा जा सकता है। यहाँ आप देख सकते हैं वस्तु का मात्रा दिया हुआ आठ तक, मतलब समझिए आठ गो रोटी का आप उपभोग किए। कुल उपयोगिता है पंद्रह, सत्ताईस, छत्तीस, बयालीस, पैंतालीस, फिर देखिए घटने लगा बयालीस, छत्तीस। सीमांत उपयोगिता क्या है? तो सीमांत उपयोगिता कैसे निकलता है? तो पंद्रह का पंद्रह लिख दिए, ये पंद्रह में सत्ताईस को घटा दिए, मतलब सत्ताईस में पंद्रह को घटा दीजिए तो आपका हो जाएगा बारह, बारह तो छत्तीस में सत्ताईस को आप घटा दीजिए तो नौ। तो इस तरह आपको सीमांत उपयोगिता मिलते जाएगी। और सीमांत उपयोगिता क्या हो जाएगी, माइनस में हो जाएगी। जैसे पैंतालीस में पैंतालीस गया तो जीरो, तो ये जीरो कब होगा, जब कुल उपयोगिता अधिकतम होगी। तो यहाँ से देखिए कुल उपयोगिता पैंतालीस, ये सबसे अधिक है, तो यहाँ पर सीमांत उपयोगिता आपका शून्य हो जाती है। उसके बाद कुल उपयोगिता क्या होता है, शुरू में तो बढ़ रहा है लेकिन अधिकतम होने के बाद कुल उपयोगिता क्या होती है, घटने लगती है। जब पैंतालीस से बयालीस आ गया, बयालीस के बाद छत्तीस आ गया, तब वैसी स्थिति में सीमांत उपयोगिता जो है वो क्या हो जाती है, ऋणात्मक होने लगती है। वही चीज़ ऊपर में लिखा हुआ था।
इस तालिका से पांचवी इकाई तथा कुल उपयोगिता घटती दर पर बढ़ रही है। पांचवी इकाई के बाद क्या हो रही है, कुल उपयोगिता जो है वो घटती दर से बढ़ रही है। छठी इकाई पर कुल उपयोगिता अधिकतम होती है। छठा इकाई पर क्या होती है, ये अधिकतम होती है। नौवीं इकाई से कुल उपयोगिता घटने लगती है। नौवां तो यहाँ दिया हुआ नहीं है तो गड़बड़ लिखा है, छोड़िए लिखा है लेकिन गड़बड़ लिख दिया है। यहाँ कह सकते हैं हम लोग कि सातवीं इकाई से क्या होता है, कुल उपयोगिता घटने लगती है, सो यहाँ होगा, ठीक है। तथा सीमांत उपयोगिता ऋणात्मक हो जाती है। और सीमांत उपयोगिता आप देख सकते हैं ऋणात्मक हो जाती है, मतलब यहाँ नौवीं जो इकाई लिखा हुआ है ना, यहाँ सातवीं इकाई लिखाएगा, वो टाइपिंग मिस्टेक उसका हो सकता है। इस चित्र को हम लोग देख सकते हैं, कुल उपयोगिता क्या होता है, बढ़ रहा है, यहाँ पर अधिकतम है और ये फिर घटने लगता है। सीमांत उपयोगिता घटता है, शून्य हो जाता है और फिर अक्ष से नीचे आ जाता है, अर्थात ऋणात्मक हो जाता है। यहाँ पर इस चित्र के बारे में लिखा है कि इस तालिका में बिंदु ए, तालिका नहीं, यहाँ पर फिर गड़बड़ लिख दिया, इस तालिका पर नहीं होना चाहिए, इस चित्र में बिंदु ए, बिंदु ए मतलब यहाँ पर टी यू मतलब कुल उपयोगिता घटती दर पर बढ़ रहा है, अतः एम यू घट रहा है, मतलब एम यू क्या हुआ, घट रहा है। इसको हम लोग इस तरह भी देख सकते हैं, जैसे ऐसे बनाए, ये आपका हो गया कुल उपयोगिता, ये अधिकतम है, ये ऐसे जाएगा और ये ऐसे गिरेगा, ये आपका हो जाएगा सीमांत उपयोगिता, ठीक है, और ये आपका औसत उपयोगिता, यहाँ से ऐसे लिख दीजिए। देखिए शुरू में कुल उपयोगिता बढ़ता है तो सीमांत उपयोगिता बढ़ता है, जब कुल उपयोगिता घटते हुए दर से बढ़ता हुआ, घटते हुए दर से बढ़ने मतलब है जैसे शुरू में 10, 10 के बाद बढ़ गया 20, 20 के बाद बढ़ गया 35, 35 के बाद बढ़ गया 40, तो यहाँ पर शुरू में जो बढ़ने का दर है देखिए रफ्तार ज़्यादा है, 20 में 10 को घटा दीजिए 10 हो जाएगा, 35 में तो ज़्यादा। अब है कि 35 का पाँचे बढ़ा, इसका मतलब इसको जो बढ़ा 35 से 40 हुआ, लेकिन जो बढ़ने का दर है वो क्या हुआ, घट गया, इसी को कहते हैं घटते दर से बढ़ना। तो जब यहाँ पर कुल उपयोगिता जो है, ये कुल उपयोगिता रेखा है, अधिकतम होती है, तो सीमांत उपयोगिता अक्ष को चूंकि काट देती है, इसलिए सीमांत उपयोगिता यहाँ शून्य हो जाती है। और जब कुल उपयोगिता घटने लगती है तो सीमांत उपयोगिता क्या होती है, ऋणात्मक हो जाती है। यही चीज़ यहाँ पर ये बताना चाह रहा है। अब अगला क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, ह्रासमान सीमांत उपयोगिता नियम की कुल उपयोगिता अनुसूची की सहायता से व्याख्या कीजिए, अथवा सीमांत उपयोगिता से क्या अभिप्राय है, एक उपयोगिता अनुसूची की सहायता से ह्रासमान सीमांत उपयोगिता नियम समझाएं। तो सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम क्या होता है कि किसी वस्तु का यदि हम लगातार उपभोग करते हैं तो उससे मिलने वाली जो उपयोगिता होती है वो मेरा घटने लगती है। जैसे अभी हम रोटी का उदाहरण आपको समझाए थे कि रोटी हम जैसे अगर लगातार खाते जाएंगे तो रोटी के बाद मेरा पेट भर जाएगा, तो रोटी से फिर हमको उपयोगिता नहीं मिलने लगेगी, उसी को हम लोग ह्रास सीमांत उपयोगिता कहते हैं।
यहाँ लिखा हुआ है, किसी वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई का उपभोग करने से प्राप्त होने वाले अतिरिक्त उपयोगिता को सीमांत उपयोगिता कहते हैं। ह्रासमान सीमांत उपयोगिता क्या है? तो ह्रासमान सीमांत उपयोगिता के नियम के अनुसार जब किसी वस्तु की अधिक से अधिक इकाइयों का उपभोग किया जाता है तब प्रत्येक अतिरिक्त इकाई से प्राप्त होने वाली सीमांत उपयोगिता कम होते जाती है, मतलब घटने लगती है। इसी को ह्रास कहते हैं। इसकी मान्यता क्या है? तो पहला है, वस्तु का उपभोग मानक इकाइयों में किया जाता है, जैसे एक गिलास पानी, ना कि एक बूंद या एक चम्मच पानी। मतलब रोटी खा रहे हैं तो भरपूर रोटी खाना है, पानी पी रहे हैं तो गिलास में पानी पीना, ये नहीं कि चम्मच से पानी पी रहे हैं तो उसका उपयोगिता तब नहीं घटेगा। फिर है, वस्तु का योग निरंतर है। तीसरा है, वस्तु की सभी इकाइयाँ समान है। तालिका में देख सकते हैं, मात्रा दिया हुआ, सीमांत उपयोगिता दिया हुआ, कुल उपयोगिता दिया हुआ। तो यहाँ पर है छः इकाई का उपभोग किया, सीमांत उपयोगिता या पहले कुल उपयोगिता देखिए, शुरू में क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है। यहाँ पर आपका पांचवा इकाई में क्या हो जाता है, अधिकतम हो जाता है। तो जहाँ पर ये अधिकतम होगा पांचवा इकाई पास कुल उपयोगिता, सीमांत उपयोगिता को आप देख लीजिए शून्य हो जाता है। और जब ये 22 से 20 हो जाता है कुल उपयोगिता, तो ये घटकर ऋणात्मक हो जाता है। तो यहाँ पर आपका क्या है कि यहाँ दी गई तालिका से स्पष्ट है कि जैसे जैसे उपभोग की मात्रा बढ़ाई जा, जा रही है, सीमांत उपयोगिता घटती जा रही है और घटते घटते शून्य के उपरांत ऋणात्मक हो गई है। इसे चित्र नीचे चित्र दिए गए वक्र द्वारा दर्शाया जा सकता है। यहाँ हम लोग देख सकते हैं घट रही है, घट रही है, यहाँ शून्य हो गई है और फिर ऋणात्मक हो गई है। अगला क्वेश्चन है, वे शर्त समझाए जिनसे यह निर्धारित होता है कि किसी कीमत पर उपभोक्ता वस्तु की कितनी इकाई खरीदेगा। अथवा क्वेश्चन घुमा के है, एक वस्तु की दी गई कीमत पर एक उपभोक्ता यह निर्णय कैसे लेता है कि उस वस्तु की कितनी मात्रा खरीदेंगे। तो बच्चों ये थोड़ा लंबा है आंसर, लेकिन आप लोग धैर्य बनाए रखें, ध्यान से आंसर को सुनिए कि उपभोक्ता संतुलन एक ऐसी स्थिति है जिसमें उपभोक्ता अपनी दी हुई आय को दी हुई बाजार कीमत पर एक वस्तु वस्तुओं के संयोजनों पर इस प्रकार खर्च करता है कि वह अपनी कुल संतुष्टि को अधिकतम कर सके। मतलब जो उसके पास पैसा है उपभोक्ता के पास, उसको वस्तु पर इस ढंग से खर्च करेगा कि उसको अधिकतम संतुष्टि मिले। संतुष्टि समझ रहे हैं ना क्या होता है? जैसे मान लीजिए आपको पानी प्यास लगा है तो प्यास मिटाइएगा, पानी पीजिएगा एक गिलास तो आपका प्यास मिट जाएगा ना, तो आपको पानी से उपयोगिता मिला। ठंडा हमको लग रहा है, कपड़ा पहन लिए तो हमको कपड़ा से उपयोगिता मिला। भूख लगा है भोजन कर लिए तो उपयोगिता मिला। पेन से अगर हम लिख रहे हैं तो पेन से उपयोगिता मिला, तो वो हुआ आपका उपयोगिता। अब है कि एक वस्तु की खरीद में उपभोक्ता संतुलन में तब होता है जब उस वस्तु की मुद्रा में मापी गई सीमांत उपयोगिता एक्स उस वस्तु की कीमत के बराबर हो जाए। मतलब उपभोक्ता जितना पैसा खर्च कर रहा है उसी के बराबर उसको उपयोगिता मिलनी चाहिए, तभी उपभोक्ता संतुलन में होगा। समीकरण के रूप में एक उपभोक्ता संतुलन में होगा जब, अब यहाँ समीकरण दिया हुआ है एम यू एक्स बटा एम यू एम बराबर पी एक्स। कौन सी क्या है, तो जहाँ एम यू एक्स जो है वस्तु एक्स की सीमांत उपयोगिता है, पी एक्स है वस्तु एक्स की कीमत है, और एम यू एम जो है मुद्रा की सीमांत उपयोगिता है। मतलब ये मुद्रा की सीमांत उपयोगिता, ये है वस्तु की सीमांत उपयोगिता, ये है मूल्य। इसे एक संख्यात्मक उदाहरण द्वारा समझाया जा सकता है। यहाँ पर आप टेबल में देख सकते, यहाँ पर हम लोग तालिका से इसको समझते हैं कि उपभोग की गई वस्तु की मात्रा कितना है, आठ इकाई। सीमांत उपयोगिता यूटिल में दिया हुआ है अट्ठारह, पंद्रह, बारह, नौ, तीन। मतलब ये कितना पर आपका घट रहा है, तो देखिए पंद्रह में अट्ठारह को घटा दिए तो तीन, बारह में पंद्रह को घटा दिए तो तीन, तो तीन तीन पर घट रहा है सीमांत उपयोगिता मुद्रा के रूप में। तो जितना आपका सीमांत उपयोगिता निकालेंगे तो जितना का अंतर जा रहा है हमारा तीन, तो तीन से सभी को अगर हम भागा लगा देंगे तो ये मुद्रा की सीमांत उपयोगिता ज्ञात हो जाएगी। तो तीन से इसको भागा लगाइए तो छः, इसको भागा लगाइए तो पाँच या पंद्रह, इसको चार तीन दो भागा लगाते गए। तो इस तरह आपको सीमांत उपयोगिता मुद्रा के निकल जाएगा। वस्तु का कीमत आपका दो दिया हुआ है। अब लाभ हो रहा है कि हानि, तो यहाँ पर देखिए छः सीमांत उपयोगिता है और वस्तु का कीमत कितना है दो, तो दो में छः को घटा दीजिए तो कितना बचेगा चार। मतलब आप दो रुपया खर्चा कर रहे हैं, आपको चार रुपया का लाभ प्राप्त हो रहा है। यहाँ पर पाँच है तो दो में पाँच को घटा दिए तीन, दो में चार को घटा दीजिए, दो में तीन को घटा दिए, दो में दो को घटा दिए, मतलब शून्य। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, उपभोक्ता पांचवा इकाई पर संतुलन में आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर उसका जो है जितना पैसा खर्चा कर रहा है उतना ही उसको उपयोगिता मिल रहा है, दो के बराबर मिल रहा है। तो यहाँ पर उपभोक्ता पांचवा इकाई पर संतुलन में हो जाएगा, उसके बाद तो फिर ऋणात्मक है। तो यहाँ पर यही चीज़ को समझाया गया है कि ऊपर दी गई तालिका में माना गया है कि एम यू एक्स बराबर एक रुपया बराबर तीन यूटिल, तो वस्तु की कीमत कितना है दो रुपया। तीन यूटिल कैसे निकला, तो अभी जस्ट बताए हैं, पंद्रह में अठारह को घटा दीजिए तो तीन, बारह में पंद्रह को घटा दिए तीन, नौ में से बारह को घटा दिए तीन, तो इसीलिए यहाँ तीन यूटिल माना गया है। इस आधार पर उपभोक्ता संतुलन में है जब वह पांच इकाई का उपभोग कर रहा है। पांचवीं इकाई पर क्या हो जाएगा, तो एम यू एक्स बटा एम यू एम बराबर पी एक्स बराबर वाट।
तो यहाँ पर है ऐसा इसलिए क्योंकि एक दो तीन चार पर उपभोक्ता को उपभोग करने पर लाभ हो रहा है, जो इस बात से स्पष्ट है कि एम यू एक्स बट्टा एम यू एम बराबर पी एक्स है। मतलब कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जितना वो सीमांत उपयोगिता, मुद्रा का सीमांत उपयोगिता हर वस्तु का कीमत है, उससे क्या है आपका, जितना वो पैसा खर्च कर रहा है उससे ज़्यादा उसको उपयोगिता मिल रहा है, मतलब वो हमेशा लाभ में है। तो चौथा इकाई तक क्या है, वो लाभ में है, उसके बाद ही वो क्या होता है, यहाँ शून्य हो जा रहा है और उसके बाद घटने लगता है। इसीलिए यहाँ चीज़ को ये बोला गया है कि उपभोक्ता को उपभोग करने पर लाभ हो रहा है, जो इस बात से स्पष्ट है कि एम यू एक्स बट्टा एम यू एम बराबर पी एक्स, अतः उसे सीमांत उपयोगिता अधिक मिल रही है तथा वह कीमत कम चुका रहा है, मतलब जितना पैसा खर्चा कर रहा है उससे कम कीमत वो दे रहा, मतलब जितना पैसा खर्च कर रहा है उससे ज़्यादा ही उसको उपयोगिता मिल रहा है। परंतु छः इकाई के उपरांत एम यू एक्स बट्टा M U M less than P X हो जाएगा, यहाँ पी एक्स हो जाएगा, एन लिखा हुआ है, गलत लिख दिया है। तो अतः उपभोक्ता को सीमांत उपयोगिता कम मिल रही है और वह कीमत अधिक चुका रहा है, ऐसे में वह उपभोग नहीं करना चाहेगा, अतः वह उसी बिंदु पर रुकना चाहेगा। कहने मतलब है कि पांचवा इकाई पर क्या कर रहा है, पांचवा इकाई के बाद देख रहा है कि पैसा दो खर्चा कर रहा है, सीमांत उपयोगिता मुद्रा के रूप में उसको एक ही प्राप्त हो रहा है, मतलब उसको घाटा हो रहा है, तो वो इससे पीछे मतलब यहाँ पर वो रुकना चाहेगा, जहाँ पर एम यू एक्स बट्टा एम यू एम बराबर हो जा रहा है पी एक्स के, इस स्थिति में वह संतुलन में रहेगा। वही चीज़ यहाँ बताया कि जहाँ पर पहला एम यू एक्स बट्टा एम यू एम बराबर पी एक्स हो जाएगा और एम यू एक्स कम हो रहा हो। इसे नीचे दिए गए वक्र द्वारा दर्शाया गया है जिसमें पी एन समान है, जिसे एक सीधी रेखा द्वारा दिखाया गया। पी एन के जगह पर हम लोग क्या लिखेंगे, पी एक्स लिखेंगे। इसको ध्यान दीजिएगा, ये टाइपिंग मिस्टेक है। तो एम यू एक्स बट्टा एम यू एम लगातार घट रहा है, जिसका कारण ह्रासमान सीमांत उपयोगिता का नियम है। ऊपर दिए गए चित्र में उपभोक्ता संतुलन ई पर संतुलन में है, जहां बिंदु ई पर एम यू एक्स बट्टा एम यू एम बराबर पी एक्स है। ऊपर लिखता है यहाँ पर ऊपर दिए गए चित्र में, और चित्र कहाँ दिया हुआ है, नीचे में दिया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर ये देखिए, ये मूल्य का रेखा है और ये सीमांत उपयोगिता का रेखा है, मतलब ये M U M M U M U X बट्टा एम यू एम है, ठीक है। यहाँ पर ये रेखा, तो ये मूल्य के बराबर यहाँ पर हो रहा है, कहाँ पर, ई बिंदु पर। इसका ई बिंदु का नाम दे देंगे हम लोग ई, तो यहाँ पर वो संतुलन में है।
बिंदु ई से पूर्व एम यू एक्स बट्टा M U M greater than P X, अतः उपभोक्ता लाभ में है। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि मूल्य से, ये मूल्य का रेखा है और ये रेखा क्या है, इससे ऊपर में है। कितना ऊपर है तो देख सकते हैं इतना ऊपर है, तो इसीलिए उसको उपभोक्ता को लाभ होगा। ई बिंदु के उपरांत एम यू एक्स बटा M U M less than P X, अतः उपभोक्ता हानि में होगा। मतलब यहाँ ये समझिए आपका ई छूटा हुआ, यहाँ ई लिख दीजिएगा। ई बिंदु के बाद क्या होता है कि मूल्य ज़्यादा हो जाता है और सीमांत उपयोगिता क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो ऐसा स्थिति में उपभोक्ता को हानि होगा, अतः उपभोक्ता संतुलन में होगा जब वह वस्तु एक्स का ओ क्यू एक्स मात्रा का उपभोग करे। मतलब वस्तु का ओपी मूल्य अगर देता है, यहाँ पर पी लिख सकते हैं आप, ओपी मूल्य देता है और वस्तु का ओ एक्स मात्रा क्रय करता है तो उपभोक्ता संतुलन में होगा और इस बिंदु में हो जाएगा ई। इसके पहले या इसके बाद में उसको लॉस है, मतलब इधर लॉस है, इधर तो लाभ ही हो रहा है, लेकिन वो लगातार उपभोग को बढ़ा सकता है क्योंकि इधर फायदा में जितना वो पैसा खर्चा कर रहा है उससे ज़्यादा तो उसको उपयोगिता मिल रहा है, इसीलिए वो अपना उपभोग को बढ़ाते जाता है। और कहाँ तक बढ़ाता है, जब तक उसका एम यू एक्स बटा एम यू एम मतलब वस्तु की सीमांत उपयोगिता और मुद्रा की सीमांत उपयोगिता का अनुपात मूल्य के बराबर ना हो जाए, मतलब यहाँ पर जहाँ दोनों एक दूसरे को काट ना दे, तो ये उपभोक्ता संतुलन हो जाएगा। तो बच्चों वीडियो अब बहुत लंबा हो रहा है, नेक्स्ट वीडियो हम लोग क्वेश्चन चार से देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि आप लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन प्रत्येक चैप्टर का पहले देखना चाहते हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा। तो पहले हर एक चैप्टर का जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को हम लोग पहले देख लेंगे, तब फिर सब्जेक्टिव क्वेश्चन को धीरे-धीरे आप लोग को करवा दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, और एक बार मेरे वेबसाइट को जरूर विजिट कीजिएगा। क्रोम ब्राउजर में आपको जाकर D R G P eighty two लिख कर सर्च करना है, फिर दीपक कुमार लिख कर सर्च करना है। दीपक कुमार को जब क्लिक कीजिएगा तो आपको पास साइट आ जाएगा और वहाँ से आप इंग्लिश में भी इस नोट्स को देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो साथ। जय हिंद, जय भारत।